नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है madan mohan nishad। हम बिहार कटिहार मनिहारी के रहने वाले हैं। गंगा किनारे के, छौड़ा गंगा किनारे वाला, खाई के पान बनारस वाला। बंधुवर, आज आपके बीच अपने जीवन की बहुत सारी घटनाएं आपको बताएंगे कि हम थे क्या, आज RCM ने मुझे क्या बना दिया। मेरी उम्र सेवन सेवन की है। आज अगर हम इस RCM में ना होते तो शायद दरवाजा का शोभा बन के खड़े होते। बंधुवर, मैं आपको आगे देश का स्थिति क्या है उसके बारे में बताने के लिए आपको बताएं, अपना देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, परंतु आजादी के बाद अपने देश का दो पार्ट हो गया, हिंदुस्तान पाकिस्तान की बात हम नहीं करने वाले हैं। हम आपको बताना चाहते हैं कि ये देश जब अपना आजाद हुआ, पचासी परसेंट जो अपना समाज था उसको केवल शरीर की आजादी मिली और पंद्रह परसेंट जो अपने देश का आबादी था उसको शरीर के साथ पैसे की भी आजादी मिली। ये जो पचासी परसेंट लोग हैं, आज उनकी कहानी आपके बीच रखेंगे। पंद्रह परसेंट में ये पचासी परसेंट के लोग कैसे पहुंचेंगे, इसकी यात्रा RCM ने शुरू की है। इसीलिए RCM का नारा है अपना यही है कि लोगों को समग्र विकास कराया जाए, आर्थिक आजादी का अभियान। आप सबों को स्क्रीन दिख रहा है कि नहीं, आप थोड़ा बताने का कष्ट करेंगे। स्क्रीन दिखाई पड़ रहा है क्या? हेलो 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 सर जी,
आज आपकी कट रही है।
आवाज कट रही है?
जी सर।
अच्छा, तुरंत ये हम आपको बता रहे हैं कि ये इंडिया जिसकी आबादी पंद्रह परसेंट है, हमने उसका नाम दिया है। और ये जो पचासी परसेंट अपना समाज है जिसकी आर्थिक आजादी का अभियान RCM चला रखा है, उसका नाम हमने भारत रखा है। बंधुवर, इस देश में आजादी के बाद दोनों के लिए अलग-अलग व्यवस्था हो गई। आज इंडिया के लिए राजधानी एक्सप्रेस है ट्रेन में चढ़ने के लिए, हवाई जहाज है, वंदे मातरम ट्रेन है।
और ये सारी व्यवस्था के साथ साथ आज जितने भी ट्रेन स्पेशल चलती है, जिसमें आधे से अधिक बॉगी एसी होता है, एक तरफ पंद्रह परसेंट के लोगों के लिए इतनी सुविधा है, दूसरे तरफ भारत के चढ़ने के लिए पचासी परसेंट को चढ़ने के लिए ट्रेनों में आज जो साधारण ट्रेन है उसकी स्थिति कितनी गंदगी है वो आप देख के समझते होंगे, सभी लोग आप सफर करते होंगे। ट्रेनों में आगे में डब्बा इनके लिए बनता है, जो ट्रेन प्लेटफार्म से बाहर चले आता है, ना तो पानी की सुविधा होती है ना भोजन की सुविधा होती है। ये हमारे देश का स्थिति है। हम आपको बतावें कि इनके पढ़ने के लिए, इंडिया के पढ़ने के लिए एसी स्कूल है और भारत को पढ़ने के लिए एसी हॉस्पिटल है। भारत के इलाके एक साधारण हॉस्पिटल है जिसमें दवाई तो नहीं मिलता, पुर्जा जरूर मिलता है। आज 80 से 90 परसेंट से अधिक लोग पैसे पर अधिकार बिठाए हुए हैं। 90 परसेंट पैसे पर अधिकार, मात्र 15 परसेंट इंडिया का है। 10 परसेंट पे आज पूरा पचासी परसेंट भारत अपना जिंदगी गुजर कर रहा है। बंधुवर, यहां इंडिया में लोगों के रोज पर्दे पर पर्दे बदलता है, टाइल्स में टाइल्स बदलता है। उनके बच्चे एक बार मुंह में दूध लगाते हैं, नाला में बह जाता है। भारत के बच्चों का स्थिति क्या है, दूध दर्शन नहीं होता है, तन ढकने को भी कपड़ा नहीं है, टाइल्स तो दूर रह, रह, रहने का भी अच्छा घर नहीं है। ये हमारा स्थिति है। बंधुवर, हम आपको बताना चाहते हैं कि आज अपने देश में ये 125 देश पूरे विश्व में है, जिसमें हंगर इंडेक्स में आप दो दिन पहले न्यूज देखे होंगे कि भारत जिनका 111वां नंबर है। ये स्थिति हमारे देश का है। इसको परिवर्तन कौन करेगा? उसका ठीका अगर किसी ने लिया है इस भारत को इंडिया में ले जाने का, तो उस चिड़िया का नाम है RCM. ये पीपीटी अगर आपको दिखाई पड़ रहा हो तो बतावें थोड़ा।
सर, सर स्क्रीन आगे नहीं बढ़ रही है और आपकी आवाज भी रुक रुक के आ रही है।
अब देखें कैसा लग रहा है।
हाँ सर, अब आगे बढ़ी है जी।
ये जो सामने सीन दिखाई पड़ रहा है, एम एम निषाद यहीं पैदा लिया था।
ये मेरा पैदाइशी घर है, जहां हम पैदा लिए, बढ़े, पले, और हम जब मैट्रिक की परीक्षा पास किए, उसके पहले तक फुल पैंट नसीब नहीं हुआ, चप्पल नसीब नहीं हुआ। मैट्रिक पढ़ के पास करने के बाद ही जब हम कॉलेज गए तो हमें चप्पल और फुल पैंट का दर्शन हुआ। ये हमारी स्थिति थी। हमने दूसरों के खेतों में काम करके अपनी पढ़ाई की। मेरा नाम madan mohan nishad है। RCM करने से पहले हम इस काम को किया करते थे और इससे हमारी दिन कटती थी। मछली मारना मेरा काम था और इससे हमारा गुजारा चलता था, नजारा नहीं हुआ करता था। RCM के बाद मेरी जिंदगी बदली। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, साथ मेरी पत्नी है और हम सब लोग अपने बड़े नायक महानायक अमिताभ जी के साथ बॉम्बे में थे। ये जिंदगी हमारी बदली और यहां हम पहुंचे। इस गरीबपुर से उस दुनिया में मुझे RCM ने ले गया।
स्क्रीन दिख रहा है आपको?
देख लें, स्क्रीन दिखाई पड़ रहा है कि नहीं सर, थोड़ा बता देंगे।
हाँ, स्क्रीन आ रही है सर जी।
आवाज सब ठीक है?
हाँ, अभी ठीक है सर।
ठीक है, इसको शुरू करो। आगे हम आपको बतावें कि ये हमारी जिंदगी थी
मछली पकड़ने के बाद कैसे
और इसके बाद हमने अपने जीवन में बहुत संघर्ष किया। फिर हम आगे राजनीतिक जीवन भी हमारी गुजरी और वहां पे हमने कटिहार से दो बार एमपी भी चुनाव लड़ा।
पकड़ते थे मैं इससे
तो ये पहले भी हमने आपको बताया कि पहले हम मछली पकड़ते थे, अब आदमी पकड़े, इतना ही अंतर किया। पहले हिंदी में जाल से पकड़ते थे और अब उसको नेट से पकड़ते हैं। अब लाखों रुपया महीना इस RCM के द्वारा अपने घरों में आता है। आज अपना कटिहार जैसे शहर में घर है, अब हम भागलपुर जैसे शहर में रह रहे हैं। यहाँ अपना अंडर वर्ल्ड है, डिपो है, वहां पीयूसी है। ये सारा काम इस RCM के बदौलत मेरे घर में आया है। ये बढ़ा के चलो, ये हो गया उसको। हमारे यहाँ मुख्यतः तीन तरह के समाज हैं।
इस RCM को बाधा में डालने के लिए, इसको रोकने के लिए हमारे डिस्ट्रीब्यूटर बार बार परेशान होते हैं। उसको पता नहीं चलता है कि हमें लड़ना किससे है, हमारी लड़ाई क्यों इतनी कठिन है। बंधुवर, आप बहुत बहुत ही कठिन काम करने के लिए इस मिशन में आए हैं। आपकी सफलता अगर आ जाएगी तो बहुत सारे लोगों को परेशानी बढ़ जाएगी, इसलिए वो आपको कभी सपोर्ट नहीं करेगा। अपने देश में तीन प्रकार का समाज है। ये पहला समाज राजनीतिक समाज है। ये राजनीतिक समाज अपने इस भारत को, जहां इंडिया के लोग बैठते हैं, दिल्ली, पटना, जहां भी बैठते हैं, ये इंडिया के लोग बैठते हैं। भारत के लोग वोट देते हैं, उनके पास नोट है, वो वहां शासन करते हैं। ये राजनीतिक समाज हमारे भारत समाज को आजाद होने से रोका हुआ है। आर्थिक आजादी रोकने में सबसे ज्यादा अहम रोल इन्हीं राजनीतिक समाज का है। कैसे हम आपको बताना चाहते हैं। पहला, जब हमारा बच्चा पांच साल का होता है, स्कूल की तरफ जाता है, तो उसके माँ बाप को उस बच्चे के दिमाग में यह डाला जाता है कि तुम स्कूल जाओ। और स्कूल में जा करके जब वो बच्चा स्कूल जाता है तो वो अपने बच्चे से कह, माँ से बाप से कहता है कि पिताजी मेरे पास तो किताब नहीं है, कॉपी नहीं है। तो यह हमारा सरकार राजनीतिक समाज कहता है चिंता न करो, हम है ना, हम आपको किताब फ्री देंगे। बचपन से उसके दिमाग में डालता है कि फ्री। फिर उसके बाद जब कपड़े की बात आती है तो फिर कहते हैं, यह राजनीतिक समाज कहता है कि आप चिंता मत करो, कपड़ा हम देंगे, कपड़ा फ्री। फिर कॉपी किताब फ्री। फिर भोजन की बारी आती है तो ये कहता है भोजन भी हम देंगे फ्री। इस तरह से हमारे बच्चे के दिमाग में बचपन से ना काम करो, ना काम ही उसके दिमाग में डाला जाता है। उसके दिमाग में फ्री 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 ये शब्द घुसाया जाता है। वो संघर्ष फिर कैसे करेगा? उसके बाद जब वो पास करके मिडिल स्कूल से हाई स्कूल में जाता है तो वहां पर उसे कहा जाता है तुम चिंता मत करो, स्टाइपेंड फ्री है, तुम्हारे लिए साइकिल फ्री है। ये सारा प्रलोभन फिर उनको वहां दिया जाता है, किताब फ्री है। इस तरह से बच्चों का दिमाग मैट्रिक पास होने तक एक ही उसके दिमाग में गूंजता है, फ्री फ्री फ्री। और जब वो फिर पास करके कॉलेज में जाता है तो वहां कहता है कि आप चिंता मत करो, हम आपके लिए शिक्षा लोन फ्री देंगे। ये स्थिति है आज हमारे देश में। स्थिति ये है, 25 करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं। ये हमारा नहीं है आंकड़ा, ये भारत सरकार का आंकड़ा है। 30 करोड़ लोगों की आमदनी मात्र 375 रुपया है।
आज अपने देश में जो ग्रेजुएशन करके बेरोजगार बैठे हैं, ऐसे 25 वर्ष के लोगों, ये विद्यार्थी युवकों की संख्या 45.3% है। ये भारतवर्ष का आंकड़ा है। 25 वर्ष से 29 वर्ष के ग्रेजुएट लोगों की संख्या 25.8% है। 30 से 34 परसेंट, 30 से 34 वर्ष के युवकों का, ग्रेजुएट युवकों का संख्या 11% है। 35 से 39 वर्ष के उम्र के ग्रेजुएट युवकों का संख्या 7% है। ये आज अपने देश की स्थिति है। आप सोचे इस देश को कहां ले जाया जा रहा है। हंगर इंडेक्स में हमने आपको बताया था। तो बंधुवर, ये राजनीतिक समाज, फिर उसके बाद जब वो युवक शादी करता है तो शादी फ्री है, उसमें दहेज भी सरकार देती है, फिर वो उसके दिमाग में बचपन से लेके जवानी तक फ्री देता है। फिर वो जब शादी करता है तो बोलता है घर कहां से आएगा, तो बोलता है घर इंदिरा आवास फ्री। फिर वो जब इंदिरा आवास फ्री तो बोलता है हम जो खाएंगे वो कहां से आएगा, तो 5 किलो दाना फ्री। फिर उसके बाद कहता है कि जब हम खाना खाएंगे तो लेटरिन कहां जाएंगे, तो बोलता है लेटरिन फ्री, बिजली फ्री। ये उसके दिमाग में राजनीतिक समाज बचपन से लेकर के जवानी तक डालता है। और जब वो बूढ़ा हो जाता है तो फिर उसको कहता है वृद्धा पेंशन फ्री। और उसके बाद फिर जब वो दुनिया से गुजरता है तो कफन भी कहता है ये राजनीतिक समाज कि कफन भी फ्री। बचपन से लेकर के मरने तक उसके दिमाग में फ्री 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 डाले हुए हैं। और उसके विरुद्ध में RCM समाज कैसा होता है अभी हम आपको बताएंगे। अब ये राजनीतिक समाज के बाद दूसरा समाज आता है जहां हम पैदा हुए, वो समाज। अब वो समाज हमें कहता है कि ऋणम कृत्वा घृतम पीवे, तो कैसे पियो, तो ऋण करके पियो। घी अगर पियो तो ऋण करके। ये यहां भी कर्जा में डुबाने की बात करता है। जावे जीवेत सुखम जीवेत। हमें कहता है कि भैया ये हमारा समाज समझाता है कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। माने आप कुछ ना करो, केवल उनके भरोसे में बैठे रहो, कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर तू इंसान। अरे बिना कर्म किए क्या कोई फल जो है अगर उसको ना मिलने की आशा हो तो कोई कर्म करेगा क्या?
ये इसलिए हमारा समाज हमें कहता है खाली हाथ आए हो और खाली हाथ जाना है। जब भैया ये लोगों को मैसेज जाएगा, लोगों को बताया जाएगा समाज के द्वारा कि भैया खाली हाथ आए हो खाली हाथ जाना है, तो वो क्या करेगा? कुछ करने लायक रहेगा क्या? वो कभी कुछ करेगा क्या? इसलिए बंधुवर, ये जो समाज है हमारा, वो कहता है जब भाग्य में होगा तो फिर हमें सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। लेकिन हिटलर ने कहा था कि आप अपने तकदीर को अपने हाथ से लिख सकते हो। बंधुवर, ये समाज अगर थोड़ा सा परिवर्तन किया होता, ये जो कहा खाली हाथ आए हो खाली हाथ जाना है, अगर उसमें थोड़ा सा परिवर्तन करके इतना कहा होता जो RCM आज लोगों को सिखा रहा है कि भैया खाली हाथ आप आए हो, जिसका तुम्हारे ऊपर में कोई असर न पड़ना चाहिए, क्योंकि खाली हाथ आना तुम्हारे बस की बात नहीं थी, तुम खाली हाथ आए हो, लेकिन तुमको इस दुनिया से जब जाना है करोड़पति अरबपति बन के जाना है। ये अगर हमारा समाज बताया होता तो हर व्यक्ति आज लखपति जरूर होता। ये भारत बदलता हुआ भारत दिखाई पड़ता। ये हमारे समाज हमको वहां से राजनीतिक समाज के बाद हमारा जो समाज है जहां हम पैदा लेते हैं वो हमें निगेटिव करता है। उसके बाद फिर तीसरा समाज है जिसकी व्यवस्था एक हमारे भीलवाड़ा में मनीषी पैदा लिए, जो एक लोक के नहीं तीन लोक के मालिक हैं, जिन्हें त्रिलोक चंद छाबड़ा कहते हैं। उनके दिमाग में यह आया कि इस भारत का उद्धार कैसे होगा, तो उन्होंने 2000 में RCM रूपी समाज का स्थापना करने का संकल्प लिया और उन्होंने 2000 अगस्त में छह पॉइंट बीस से इस धरती पे RCM को लाया और नारा दिया आर्थिक आजादी का मिशन। आज वो आपके बीच इतना बड़ा वृक्ष बन करके तेईस साल में पूरे भारतवर्ष में खड़ा हो चुका है। आज कोई भी प्रोडक्ट, हम तो गर्व से कहते हैं कि RCM में कभी नहीं आएगा जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होगा। RCM सिखाता क्या है? RCM तो सबको यही सिखाता है। RCM ने हमें प्राण गीत दिया है, प्राण गीत जिसका अर्थ ही है प्राण आना, मरना नहीं। ये प्राण गीत उन्होंने बनाया और उसमें हमें जो है बताया गया
सब काम करे।
उसमें शुरू है, आप उसे याद करें। प्राण गीत हमारा क्या है?
सब काम
हमारा प्राण गीत है, सब काम करे अपना अपना।
सब पूरा करो
क्यों करे सब अपना काम? इसलिए सब पूरा करे अपना सपना।
सब पूरा करो
क्यों सपना कैसे होगा? तब होगा कोई हाथ यहां ना फैले, अब जन स्वावलंबी बन जाए सब।
जन
ये सबसे बड़ा बात है। ये ऐसा समाज RCM बनाना चाहता है। चोरी फरेब का नाम ना हो। कब होगा चोरी फरेब का नाम बंद होगा? जब हर घर में सारी सुख सुविधा होगी। भारत के बच्चे दूध के लिए नहीं तरसेंगे, भारत में कोई भी मां कपड़े के लिए नहीं तरसेगी, कोई भी बच्चा इलाज के लिए नहीं तरसेगा, बूढ़ों को, बच्चों को, सबको सारी सुविधा होगी। तब जाकर के सुख शांति से पूर्ण जीवन हो, ये पूरा RCM करेगा। तब जाकर के इस देश में सच्ची क्रांति आएगी और सच्चा देश आजाद होगा। इन मसीहा के चलते आज भारत के बहुत सारे लोग इंडिया रूपी लोगों के साथ जो जीवन जीता है वो एक से एक आपके सामने खड़ा है। आप स्टेज पर उनको देख सकते हैं। ये मेरे टीम के सभी बादशाह आज जीवन बदल चुके हैं, इनकी जीवन बदल गई है। ये RCM में सफलता प्राप्त करने का मंत्र है। जब तक हम एक दूसरे को सहयोग नहीं करेंगे, क्योंकि RCM सहयोग का ये नारा है। इसमें एक ही बात सिखाया जाता है RCM में, भला किए जा, लाभ की चिंता मत कर तू इंसान। भला किए जा, लाभ की चिंता मत कर तू इंसान, जितना भला करेगा उतना धन देंगे भगवान। ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान। करना क्या है यहां? यहां करना क्या है? हंड्रेड परसेंट प्रोडक्ट यूज करना है। खर्च किए जा, जितना हो मन से खर्च करो, खर्च किए जा, धन की चिंता मत कर तू इंसान, जितना खर्च करेगा उतना धन देंगे भगवान। ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान, ये है RCM का ज्ञान। बंधुवर, आप।
को अपनी पहली लड़ाई जीतनी है। किससे जीतनी है? आपको पहली लड़ाई अगर जीतनी है तो अपने आप से जीतनी है। आप जो कहते हैं मुझे लाज लगता है, लोगों का कही, अरे जब कार में चलोगे, हवाई जहाज से उड़ोगे, तब लोगवा क्या कहेंगे? ये दुनिया तो कहेगा, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
छोड़ो
छोड़ो इन सब बातों को, बस केवल एक ही काम करो, केवल एक ही काम है RCM करना।
बस
आप अपने जीवन को बदलने के लिए पहले तैयार हो जाओ, तो फिर दुनिया को आप बदल के जरूर दिखा दोगे। आपको अपनी सफलता के लिए घर से निकलना ही पड़ेगा। हम लोग जब इस बिजनेस को शुरू किए थे, 25-25 दिन, 29-29 दिन घर पे लौट के नहीं आते थे। आप हमारे जो भी साथी उनसे पता कर लें, हम लोग आज तक बहुत कम दिन ऐसा हुआ है जो दोपहर का भोजन मिला है। सभी लोग जानते हैं कि हम लोगों को जब दिन का भोजन नहीं मिलता है, सुबह का भोजन मिलता है, रात्रि का भोजन मिलता है। जब आप घर से निकलना शुरू कर देंगे तो आपकी सफलता आपके पांव चूमेंगे, इसकी गारंटी है। ये जो रॉयल्टी, ये, ये आप अगर जीवन में नहीं पा सकते हैं तो आप अपने सात पीढ़ी को फाइनल नहीं कर सकते हैं। आज जो इंडिया के लोग काम करते हैं वो इसी रॉयल्टी वाली काम करते हैं, इसलिए उनके बच्चे कभी पीछे घूम के नहीं देखते। आपको भी यही रॉयल्टी प्राप्त करना है, और प्राप्त करने का क्या तरीका है वो आपके सामने है। अगर आप पास करते जाएंगे, अपने टीम में एक दूसरे को सपोर्ट करते जाएंगे, सब मिलके काम करेंगे, तो सफलता की गोल होगी, ये निश्चित है।
लोग अपना ठीक करेंगे।
रॉयल्टी लेना ये हर व्यक्ति का लक्ष्य होना चाहिए। अगर आप रॉयल्टी को किक करेंगे, पास देके, तो आपको रॉयल्टी मिलेगी। ये देखें, ये हर व्यक्ति को, जो व्यक्ति रॉयल्टी पे आ जाता है उसे ये जो है दो प्रकार का फुटबॉल होता है सर। एक फुटबॉल होता है, एक वॉलीबॉल होता है। फुटबॉल हमेशा पैरों के नीचे रहता है, लेकिन जो रॉयल्टी हो जाता है उसके बाद वो हाथों का गोल हो जाता है। लोग उसे हाथों में लेके पूरे दुनिया को दिखाते हैं, पास करते हैं, एक दूसरे की रॉयल्टी के लिए सारा प्लान करते हैं। आप रॉयल्टी के बाद आपको अपने लोगों को यह बताना है, हम आपको बता रहे हैं करना क्या है। RCM की ताकत, RCM क्या देखते हो, दुनिया में जाकर पूछो ना, दुनिया में जाकर पूछो ना, RCM करके देखो ना, लाखों का इनकम मिल जाएगा, रॉयल्टी भी मिल जाएगा, हेल्थ गार्ड खा के देखो ना, गामा खा के देखो ना, कियोसोल करके देखो ना।